मैं SUNILJEE KHANTI BIHARI शुद्ध भारतीय बिहार में पिछले पंद्रह दिनों के लगभग में अचानक कोरोना के विस्फोट के कारण पर प्रकाश डालना चाहता हूँ और उसके कुछ महत्वपूर्ण कारण आपको बतलाना चाहता हूँ, ताकि इससे बिहार में संक्रमण की चेन को टूटने में मदद मिले। देखिए, पहला जो इसका महत्वपूर्ण कारण जो मुझे लगता है कि अनलॉक वन और अनलॉक टू में, हालाँकि इसका महत्वपूर्ण कारण एक ये भी है कि बिहार पूर्व के समय में कोरोना पर बहुत अच्छा नियंत्रण किए हुए था और उसके ही संदर्भ में आत्मसंतुष्ट हो जाना इसका बहुत बड़ा कारण बना। अनलॉक वन और अनलॉक टू में लापरवाह लोग हो गए। बिहार में बिना मास्क लगा करके लोग बेफिक्र घूमने लगे। इस पीरियड में सोशल डिस्टेंसिंग का सही ढंग से पालन नहीं किया गया। बिहार के लोग ये मान चुके थे जो कोरोना जा चुका है या ये बिहार को बहुत कम हिट किया है। उस समय कोरोना का संक्रमण लगभग बहुत कम था, लगभग 2000 के आसपास जो था ये आपको आज से एक माह पूर्व के आसपास था, जिसको बिहार ने कंट्रोल कर रखा था। जिसके कारण क्या हुआ कि ये बिहार के लोग आत्मसंतुष्ट हो गए, कंप्लेसेंट हो गए और उन्होंने सोशल डिस्टेंस की धज्जियाँ उड़ाना शुरू कर दिया अनलॉक वन और अनलॉक टू पीरियड में। इसके कारण कोरोना का संक्रमण बड़ी तेजी से बढ़ा और कोरोना ने अपना एक चेन स्थापित कर लिया। अब इस चेन को तोड़ने में परेशानी हो रही है। दूसरा जो कारण था वो था कि प्रवासियों का बाहर से बिहार में आना। स्वाभाविक है कि बिहारी लोग बाहर में काम करने के लिए जाते हैं, रोजगार के लिए, चूँकि बिहार में उतना माहौल नहीं है रोजगार का, कल कारखाने फैक्ट्री उतने हैं नहीं, तो बाहर जाते हैं, मुंबई जाते हैं, दिल्ली जाते हैं, बेंगलोर जाते हैं, तमिलनाडु तक जाते हैं, चेन-, तमिलनाडु के चेन्नई में भी आपको बिहारी मिल जाएँगे। तो स्वाभाविक है जो वहाँ से जब आए तो शुरू शुरू में उनको क्वारंटाइन की अच्छी व्यवस्था की गई थी, उनको आइसोलेशन में रखा जाता था, क्वारंटाइन में रखा जाता था चौदह दिन के बाद ही, और उनकी चेकिंग भी की जाती थी। इसके कारण क्या होता था तो वो ट्रेस आसानी से हो रहे थे। लेकिन बाद में क्या हुआ कि इस प्रक्रिया को स्वाभाविक है जब बंद कर दी गई, कितने दिन तक चलते, उस, उसमें कुछ प्रवासियों ने भी मिस्टेक करना शुरू किया, जिसमें हो हल्ला गुल्ला, मुझे खाना नहीं मिल रहा है, ये नहीं मिल रहा, वो नहीं मिल रहा है, कई तरह की जो है इसमें, तो उसके कारण ये प्रक्रिया बंद की गई। बंद होने के कारण क्या हुआ कि प्रवासी को कहा गया कि जो भी अब आते जाते हैं वो होम क्वारंटीन में रहें चौदह दिन तक एहतियात के तौर पर। लेकिन वो कहाँ मानने वाले? इसके कारण क्या हुआ कि होम क्वारंटीन में न रहने के कारण यदि वो कहीं से चले आते थे, आने जाने का सिलसिला चलते रहा और चलते रहा और कोरोना ने अपना एक गढ़ बनाने में उसको ये भी भूमिका, महत्वपूर्ण भूमिका निभाई कि यदि बाहर से व्यक्ति आए, संक्रमित होकर के आए, फिर यहाँ से लोकल व्यक्ति भी संक्रमित हुए और लोकल व्यक्ति संक्रमित हुए तो वो फैलने लगा फैलने लगा, जब तक पता चलता तब तक वो ये इतनी तेजी से फैलता है कोरोना कि पूछिए मत। तो ये भी एक कारण रहा। तीसरा महत्वपूर्ण कारण जो अब आया है पिछले पंद्रह दिन के दौरान में कि ये बरसात का मौसम है। इस मौसम में वैसे भी आपको मौसम बदलाव के कारण सर्दी, जुकाम, बुखार आम बात है और ये तो संपूर्ण भारत में ही अभी चल रहा है। तो आम बात है, इस समय में व्यक्ति तुरंत किसी चीज से अफेक्टेड हो जाते हैं बाहरी तत्व में। तो यदि इस समय पूर्ण परहेज में न रहे तो उनकी अफेक्शन होने की संभावना, खास करके इफेक्ट होने की संभावना, यदि कोई कोरोना पीड़ित व्यक्ति नजदीक आसपास भी रहता है तो, तो तुरंत उससे इफेक्टेड हो जाते हैं। ये भी कारण रहा था। इसमें आपको जुकाम, बुखार ये आम बात है। और बिहार के जैसे कुछ क्षेत्र में आपको मालूम है कि बाढ़ आ चुका है और बाढ़ के समय में क्या सोशल डिस्टेंस और क्या इसमें कि लॉकडाउन में रहना ये संभव ही नहीं हो पाता है, क्योंकि जब पानी चला आता है तो व्यक्ति को सबसे पहले अपनी जान बचाने की फिक्र होती है और उस स्थिति में और पानी कुछ ऐसा रहता है कि ऊपर से धूप, पानी, बरसात, धूप, इसके कारण व्यक्ति को बुखार आता है और बुखार आता है और कहीं यदि कोरोना का कोई चपेट में व्यक्ति चले आए तो फिर वो फैलते देर नहीं लग रही है। अगला एक और महत्वपूर्ण कारण है कि इलेक्शन का समय आ जाना। इससे आमतौर पर अधिकांश जो जनप्रतिनिधि थे, नेतागण थे, उनमें कुछ लोग इससे पीड़ित पीड़ित हुए। उनका कारण यह था कि उनको मजबूरन इसमें जनता के बीच जाना पड़ा, क्योंकि अभी नहीं जाएँगे तो काम भी नहीं चलेगा। जनता जो है वो कहेगी कि एक हमको संकट के समय देखने न आए, इलेक्शन का टाइम है, उनको कैंपेन भी करना है। तो पहले तो वर्चुअल कैंपेनिंग उन्होंने की, लेकिन बाद में लगा कि वर्चुअल कैंपेनिंग से काम नहीं चल रहा है तो वो क्षेत्र में भी पहुँचने लगे और वहीं से आपको अधिकांश नेता और जनप्रतिनिधि संक्रमित हुए। कई बीजेपी के नेता भी संक्रमित हुए, महत्वपूर्ण नेता, जनता दल यूनाइटेड के भी संक्रमित हुए। माने वो चूँकि स्वाभाविक है जो कोरोना किसी दल के लिए नहीं है, किसी पार्टी के लिए नहीं है, वो किसी भी को भी संक्रमित कर जाएगा। स्वाभाविक है कि यदि वो संक्रमित व्यक्ति के लोग के बीच यदि जा रहे हैं और और अचानक संक्रमित होने का बढ़ा तो इससे अधिकांश नेता का संक्रमित होने का कारण था कि इलेक्शन का समय आ जाना और जनता के बीच उनको मजबूरन जाना। इसके बाद कि एक और कारण था जिसको मैं छठा महत्वपूर्ण कारण मानूँगा कि कोरोना संक्रमित के साथ बहुत अधिक भेदभाव करना यह संपूर्ण भारत में ही है और बिहार में ही है कि कोरोना संक्रमित व्यक्ति के साथ बहुत ज़्यादा भेदभाव यहाँ पर किया जाता है। यदि इसके कारण व्यक्ति को यदि संभावना भी लगती है तो जब तक उसकी स्थिति बहुत खराब नहीं होती है, तब तक वो टेस्ट ही करवाने नहीं जाता है। और टेस्ट करवाने ही नहीं जाता है, उस स्थिति में टेस्ट करवाने जाता है कि जब उसको बुखार आ जाता है, बुखार उतरता नहीं है, स्थिति बहुत ही खराब हो जाती है, तब वो टेस्ट करवाने जाता है। और यदि पॉजिटिव निकल भी गया तो चूँकि सरकार के स्तर से कहा जाता है अभी वर्तमान में कि सिर्फ़ कि इस अमुक इलाके के व्यक्ति को ये कोरोना पॉजिटिव है, उस व्यक्ति का नाम बताना भी नहीं चाहिए, बताया नहीं जाता है। वो व्यक्ति को कहा जाता है कि आप होम आइसोलेशन में रहेंगे, होम क्वारंटीन में रहेंगे या फिर किस, तो वो होम क्वारंटीन में कहता है जब रहेंगे। और यदि मान लीजिए कि उस एरिया को सील नहीं किया गया किसी कारणवश से या सील करने में कुछ देर हो गई, तो वो व्यक्ति बाहर इस तरह से घूमता निकलता है जिस तरह से लोगों को पता नहीं चले, पता नहीं चले तब तक वो आपको घर से निकलते रहता है ताकि उसको कोई गेस न कर ले और इसको वो प्रतिष्ठा का विषय बना लेता है। हाँ, जब तक उसको बुखार बिछावन पर ला ना दे तब तक वो कोशिश करता है जी निकल जाने का। कुछ एक व्यक्ति ऐसा करते हैं। तो ये उस समय वो कैरियर का काम करने लगता है और गंभीर रूप से बुखार से जब पीड़ित होता है, बिछावन पर जब वो उठने की स्थिति में नहीं होता है तभी वो आता है। इस भेदभाव के भी कारण आपको होता कोरोना संक्रमित व्यक्ति को आइसोलेट रहना है, उनको होम क्वारंटीन में रहना है पूर्ण, लेकिन उससे ऐसा भेदभाव नहीं करे कि जैसे वो दूसरा ग्रह का प्राणी हो चुका है। इससे संक्रमित व्यक्ति से ठीक होने की दर भारत में सबसे अच्छी है। लोग लोग 80 प्रतिशत से ऊपर ठीक हो रहे हैं, तिरसठ प्रतिशत से तो ऊपर आज से कुछ दिन पूर्व का ही डाटा था, तो ठीक हो रहे हैं। तो इसलिए इससे इतना भेदभाव ना करें। हाँ, दूर थोड़ा सा आइसोलेशन में ज़रूर रहें, थोड़ा दूरी बना करके रहें, लेकिन ऐसा नहीं जो दूसरे ग्रह के प्राणी हैं। इसके बाद एक और, हालाँकि ये मैं कि, किसी पर पर टिप्पणी नहीं कर रहा हूँ, मैं स्वयं भी उसी धर्म से आता हूं, उसी भी से आता हूं, लेकिन इसी बीच में खास करके समस्तीपुर, रोसड़ा, हसनपुर, बिथान, विभूतिपुर, दलसिंहसराय, कुछ हद तक दरभंगा, मधुबनी, बेगूसराय की तरफ फैलने का एक कारण यह भी था कि 10 तारीख के लगभग नागपंचमी का पर्व यहां पर हुआ था बिहार में। तो नागपंचमी के पर्व में भीड़ भाड़ थोड़ी ज्यादा रही और प्रशासन ने भी उसको रोकना उचित नहीं समझा, क्योंकि चूंकि पर्व का माहौल था और स्वाभाविक है कि इसको कुछ लोग निगेटिव व्यू से लेने लगते हैं। लेकिन इस पर्व में सोशल डिस्टेंस जो होनी चाहिए उसकी धज्जियां उड़ा दी गई और सोशल डिस्टेंसिंग का पालन नहीं किया गया। परिणाम हुआ कि ये 10 तारीख को जो ये मेले लगाने की घटनाक्रम हुई वो बदस्तूर चला। इसके कारण क्या हुआ कि इसका परिणाम 14, 15, 16 तारीख से दिखना शुरू हो गया और अचानक आप देखिएगा कि 15, 16, 14, 15, 16 इन सबको समस्तीपुर, रोसड़ा, हसनपुर, बिथान, विभूतिपुर, दलसिंहसराय, इन सब में कोरोना पॉजिटिव का अचानक विस्फोट हो गया। तो विस्फोट हो गया तो एक कारण, हालांकि ये मैं किसी का दिल नहीं दुखाता हूं, पर्व मनाना अच्छी चीज है, हाँ सिर्फ ये था कि इस समय पर्व के समय पर सोशल डिस्टेंसिंग का मेंटेन किया जाना चाहिए था, जो नहीं हो पाया, वो चूक थी, वो किया जाना चाहिए, उसी का परिणाम अभी हम लोग भुगत रहे हैं। लेकिन हर विपत्ति में कुछ पॉजिटिव भी संभावनाएं छुपी रहती है। ये विस्फोट जल्द ही कम होगा, जल्द ही बिहार इस पर नियंत्रण प्राप्त करेगा, जल्द ही बिहार के लोग इससे उबरेंगे, जल्द ही बिहार के लोग इस पर जीत हासिल करेंगे, क्योंकि अब सिर्फ समझने की बारी है, हम लोग को होम इसमें सोशल डिस्टेंसिंग का मेंटेन करना है, घर के अंदर ही रहना है, जब तक असाधारण जरूरत ना हो बाहर ना निकलना है। जिस तरह से यूरोप के कई देश ने इस पर अब विजय प्राप्त कर ली है, इस पर जीत हासिल कर रही है, हम बिहार के भी लोग इस पर जीत हासिल करेंगे और निश्चित ही इस पर जीत मिलेगी। मैं SUNILJEE KHANTI BIHARI इसी के साथ विदा ले रहा हूं और, और जय बिहार जय भारत के संबोधन के साथ।